आज हम एक ऐसे Fertilizer के बारे में बात करेंगे जिसका हम इस्तेमाल अपने गार्डन में करें तो हमें कोई और Fertilizer इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। चाहे हमारे फ्लावर में अच्छे से ब्लूमिंग नहीं हो रही है, कलियाँ सही से नहीं बन रही हैं, हमें ढेर सारे फूल जो है नहीं मिल रहे हैं, या फिर अगर हमने वेजिटेबल लगाए हैं तो उनमें अच्छी मात्रा में जो है हमें क्वांटिटी मिल नहीं रही है वेजिटेबल्स की, तो बस इस Fertilizer का इस्तेमाल कीजिए और अपने गार्डन में बहुत सारे जो है फ्लावर एंड फूल फ्री में पाइए। तो ये जो Fertilizer बन के रेडी होगा ये बिल्कुल ही फ्री में होगा, इसमें कोई पैसे नहीं लगेंगे आपके। इस Fertilizer का इस्तेमाल हम अपने सारे प्लांट में कर सकते हैं, चाहे हमने इंडोर प्लांट लगा रखे हैं उनमें भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए पीस लिली के जो है मेरे प्लांट है काफी अच्छे से हेल्दी ग्रो कर रहा है। इसको भी मैं टेरिस पे लेके आई हूँ because नीचे मुझे बालकनी में अच्छे से जो है धूप नहीं मिलती है, तो ये ग्रीन नेट के नीचे रखा हुआ वैसे ऊपर भी। तो चाहे हमारे इंडोर प्लांट है उनमें भी जो है इस Fertilizer को देते हैं तो उनकी ग्रोथ बहुत अच्छे से उभर के आती है, कोई प्रॉब्लम वगैरह नहीं आती है। तो यह एक Fertilizer ऐसा है जो all in one fertilizer है। अगर हम एक बार इस्तेमाल करते हैं तो अपने गार्डन में जो है बहुत अच्छा जो रिजल्ट पाते हैं। तो मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है, तभी मैं ये वीडियो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे पिटूनिया के फ्लावर बहुत ही प्यारे प्यारे से लगते हैं। अगर हम इनको जितना भी पिंचिंग करते हैं उतना ही हमें बहुत अच्छे से जो है इनमें कलियां बनती हैं और जो प्लांट है वो काफी बुशी होता है। और इन प्लांट को बिल्कुल पूरे दिन की जो है धूप चाहिए होता है, बट जो दोपहर की जो धूप होती है वो थोड़े से प्लांट इनके जो फ्लावर होते हैं थोड़े से मुड़ जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो सेकंड कलर है मेरा, ये भी काफी अच्छे से जो ग्रो कर रहा है और जो फ्लावर है काफी अच्छे से अच्छी क्वांटिटी में मुझे मिल रहे हैं। और ये देखिए chrysanthemum के जो प्लांट है जो मैंने लेट ग्रो किए हैं तो उनमें जो है कलियां बन गई हैं, बस खिलने ही वाली हैं और बाकियों में भी कलियां आने वाली हैं। तो यहाँ पे मैं आपको सीजनल प्लांट दिखा रही हूँ। अभी कुछ टाइम पहले ही मैंने इनको रिपोर्ट किए थे। ये देखिए ये डायंथस का प्लांट, और इनमें भी पिंचिंग करना बहुत ही जरूरी है। जितना पिंचिंग करेंगे उस उतना ही जो है फ्लावर है अच्छी मात्रा में जो है हमें देखने को मिलेगी। ये अगर हम कट करके हटा दें तो ठीक है, लेकिन पिंचिंग से ये डायंथस के जो फ्लावर है वो जल्दी निकलते नहीं है। तो ये देखिए इनको मैंने प्लांट से जो है सेपरेट कर दिया है। और देखिए मिट्टी अभी इनको रिपोर्ट किए हुए हफ्ता हो गया, लेकिन मिट्टी देखिए मिट्टी अभी भी गीली पड़ी है। तो जब तक ये मिट्टी इनकी सूखती नहीं है तब तक हम दोबारा इनको पानी नहीं देंगे। और ये देखिए ये भी पिटूनिया का फ्लावर है, ये डबल पिटूनिया है। और ये देखिए छोटे से बोतल में जो है chrysanthemum के जो मेरे प्लांट लगे हैं इनमें भी बस ग्रोथ होने वाली है। और कुछ टाइम पहले ही मैंने इनमें जो है ट्रीटमेंट की थी। हमारे जो hibiscus प्लांट है इनमें जो ब्लैक बग्स होते हैं उनका अटैक हो गया था। तो ये देखिए, तो इसका वीडियो मेरे चैनल पे मौजूद है, आप जाके मेरे चैनल पे देख सकते हैं, या फिर उसका लिंक मैं नीचे दे दूंगी या फिर आई बटन पे दे दूंगी। और ये देखिए दूसरा मेरे जो प्लांट है chrysanthemum के, ये भी ब्लूम होने वाले हैं बहुत ही जल्द, और बाकी जिनमें है कलियां भी आने वाली हैं।
और ये है कैलेंडुला, इनमें भी काफ़ी अच्छे जो है फ्लावरिंग आ रही है और जितने भी स्पेंड फ्लावर है उनको कट कट के टाइम टू टाइम हटाना बहुत ज़रूरी है। तभी तो वहाँ से न्यू ब्रांचेस आएँगे और न्यू कलियाँ आएँगी, तभी जो है फ्लावर हमें बहुत सारे जो है देखने को मिलेंगे। अगर आपको सीड चाहिए तो आप इनको फ्लावर को जो है रख सकते हैं। तो मैंने दो जो फ्लावर है इनको तोड़े नहीं है, वैसे सीड बनने के लिए छोड़ दिए हैं। तो मैं अभी दिखाती हूँ और इनको आप अपने किसी गमले में रख दीजिए। तो यहाँ पे देखिए, इनको मैंने यहाँ पे रख दिया और ये देखिए इसको इनमें जो है सीड की क्वांटिटी काफ़ी कम है। तो ये देखिए, ये सीड जो है ब्राउन भी होने लगे हैं तो मैंने जो है एक ही इनमें रखा हुआ है। तो आपको अगर सीड चाहिए अभी तो आप ऐसा कर सकते हैं। दोस्तों, मेरे गार्डन में भी क्या चल रहा है, इसका डिटेल मैंने आपको बताया। तो अब आते हैं Fertilizer के बारे में बात करते हैं। तो हम जो सब्ज़ियाँ बनाते हैं डेली बेसिस पे तो उनके जो पील्स वगैरह हैं वो बचते हैं। तो हम उनको फेंक देते हैं या फिर आप कंपोस्ट घर पे बनाते हैं तो उसमें इस्तेमाल करते हैं। बस वही चीज़ें हैं जिनका हमने लिक्विड Fertilizer बनाना है। तो ये देखिए यहाँ पे जो है सर्दियों में आ, काफ़ी मात्रा में जो है मटर बहुत ज़्यादा हम मतलब कंज्यूम करते हैं। और यहाँ पे देखिए सलगम वगैरह और शिमला मिर्च और अनियन के भी छिलके हैं। तो बस इन छिलकों को ले लेना है क्योंकि इनमें सारे देखिए सारे विटामिन पोटास जो भी हमारे प्लांट के लिए ओवरऑल विकास के लिए उनको फ्लावर के लिए चाहिए होती है वो सारे जो है जो पोषक तत्व है हमारे पानी में चले जाएँगे। तो ये देखिए यहाँ पे जो है मैंने इनको मिक्स करके रखा हुआ। इनको बनने के लिए एटलीस्ट एक हफ़्ते का टाइम लगता है। तो यहाँ पे देख, मैं आपको दिखाना चाहती हूँ। ये देखिए यहाँ पे जो है सारे फ्रूट एंड वेजिटेबल के जो है पील हैं, छिलके हैं उनके, इनको बस हमने सिंपल पानी में भिगो देना है। और इनको सात दिन के बाद ये जो है Fertilizer बन के रेडी हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए इनमें जो सारे पोषक तत्व हैं इनमें सारे पानी में निकल आते हैं। और जो ये मटेरियल है उनको हम फेंकेंगे नहीं, हम दोबारा से अगर ये खत्म हो जाए Fertilizer तो हम दोबारा से इनमें पानी फिल करके इस्तेमाल कर सकते हैं। दो से तीन बार हम इनका इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर जो लास्ट में जो बचता है उनको हम अपने कंपोस्ट बिन में जो है डाल सकते हैं। या फिर जैसे कोई भी प्लांट आप रिपोर्ट करते हैं तो गमले के नीचे इनको रख दें, उससे भी ये जो है बहुत ही जल्दी डिकम्पोज होके वो है खाद में तब्दील हो जाएगा। तो ये देखिए ये हमारा लिक्विड Fertilizer बन के रेडी है। तो बस इसके लिए कुछ नहीं करना है, हमने सिर्फ पील डालने हैं और पानी डालना है और सात दिन इनको छोड़ देना है, लेकिन डेली एक बार इनको है चलाना बहुत ज़रूरी है। तो सातवें दिन देखिए इस्तेमाल करने के कैसे बताती हूँ तरीका इस्तेमाल करना। जैसे हम अपने रेगुलर बेसिस पे अपने प्लांट में पानी देते हैं, बस आप पानी जो है बकेट में भर लीजिए और इनमें से जो है जैसे दस लीटर का जो है आपका बाल्टी है तो उनमें जो है एक लीटर आप इनमें से पानी लीजिए और उस पानी में जो है सिंपल पानी में मिला के सारे प्लांट में दे दीजिए। और आप इसका इस्तेमाल जो है डेली रेगुलर बेसिस पे जो पानी देते हैं प्लांट में सिंपल, उसकी जगह पे ये मिक्स करके जो है आप पानी दे सकते हैं। इससे कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा प्लांट के लिए।
और ना ही ज़्यादा उनको Fertilizer मिलेगा, बस लिमिट मात्रा में जो है उनको मिलेगा और जो प्लांट की जो ग्रोथ है काफ़ी अच्छे से उभर के आएगी। तो आप चाहें तो छान लीजिए या फिर आप ऐसे ही नीचे से हल्के से आप करेंगे तो पानी सिर्फ़ ऊपर आ जाएगा। बस यहाँ पे देखिए इतना मैंने पानी ले लिया हाफ़ बकेट और इनमें आधा जो मग्गा है इनमें पानी जो है लिक्विड Fertilizer जो है मिक्स कर लिया। बस हमारा Fertilizer बन के रेडी हो गया। और चाहे तो जैसे जिस पानी देना है, जिनमें प्लांट में जो हमने पानी अभी देना है तो उनमें ये पा, यही पानी जो है इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पे देखिए जेड प्लांट, यहाँ पे जो जेड प्लांट है जो मेरा है ना सूखा पड़ा है, तो इनमें जो है पानी मैं दे रही हूँ। बस ये इस्तेमाल कीजिए अपने गार्डन में, आप पाएँगे कि बहुत अच्छा रिजल्ट आपके जो है प्लांट में देखने को मिलेगा। मुझे इस्तेमाल करते हुए काफी टाइम हो गया, मुझे ऐसे कोई इन्फेक्शन वगैरह प्लांट में नहीं मिला। तो यहाँ पे देखिए chrysanthemum के जो मेरे फ्लावर हैं बहुत जल्दी हैं ये जो है खराब होने वाले हैं, मतलब होना शुरू हो गए हैं। तो ये थोड़ा सा देख के थोड़ा सा बुरा तो लगता ही है कि कितनी मेहनत करके हम फाइनली स्टेज पे जो है फ्लावर लेते हैं और धीरे धीरे ये हमारा साथ छोड़ देते हैं। फिर हम अगले साल की इनकी इनके लिए बहुत तैयारी करते हैं।